Hello guys, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. In the series of N C E R T Geography, today we are here with the third episode of Class eleventh Geography, chapter number six, Geomorphic Processes, भू-आकृतिक प्रक्रियाएं। इसमें हम पढ़ रहे हैं भू आकृतियों के बारे में, भू आकृतियों का निर्माण कैसे हुआ, उनका विध्वंस कैसे होता है, कौन कौन से बल कार्य कर रहे होते हैं। ये हमारा थर्ड एपिसोड है। पहला जो एपिसोड था इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, जिसमें हमने समझा जियोमॉर्फिक प्रोसेस क्या होते हैं, जियोमॉर्फिक एजेंट क्या होते हैं और इसको हम कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं। प्रीवियस जो एपिसोड था हमारा, उसमें हमने आंतरिक बल, एंडोजेनिक फोर्सेस और एक्सोजेनिक फोर्सेस हैं, उनके बारे में थोड़ा और समझा, पढ़ा और जाना था। आज का जो एपिसोड है इसमें हम बात करने वाले हैं Weathering की। इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला ये, न केवल इस चैप्टर का बल्कि अगर आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करें तो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो Weathering है। जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे वो टीचिंग लाइन से रिलेटेड हो, चाहे वो आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हो या क्लैट का हो, तो उसमें एक या दो क्वेश्चन है वो इस टॉपिक से हमेशा रहे हैं। तो आज हम इस एपिसोड में समझेंगे अपक्षय क्या होता है, हम पहले ही पढ़ चुके हैं इसके बारे में। अपक्षय कितने टाइप का होता है और कैसे ये काम करते हैं। तो हम फिजिकल Weathering, केमिकल Weathering और बायोलॉजिकल Weathering है उसको डीपली समझने का प्रयास करेंगे इस सेशन में। चलिए शुरुआत करते हैं इस सेशन की। सबसे पहले अपक्षय की बात करेंगे। अपक्षय क्या होता है? अपक्षय एक स्थैतिक प्रक्रिया है। इसमें चट्टानें अपने ही स्थान पर पड़ी पड़ी टूट फूट जाती है। यानी अपक्षय क्या, चट्टानों का अपने स्थान पर विघटन हो जाना, वियोजन हो जाना या फिर उनका टूट फूट जाना, उनका चूर्ण बन जाना अपक्षय कहलाता है। अपक्षय की जो प्रोसेस होती है, Weathering की प्रोसेस होती है, आपने ऑब्जर्व भी किया होगा, आपके घर अगर बने होते हैं और उसके पीछे से बैक साइड से जहाँ पे इतना केयर नहीं किया जाता या पानी की छोटी सी अगर नाली जा रही है तो वहाँ पर ईंटें खराब होने लगती है, उनका चूरा बनने लगता है, चूर्ण बनने लगता है, तो वो अपक्षय है। किसके कारण हो रहा है? वो केमिकल Weathering है। तो ये चट्टानों का अपने स्थान पर पड़े पड़े टूट फूट जाना अपक्षय कहलाता है। तो इस प्रक्रिया को हम अपक्षय या Weathering कहते हैं। इसमें जो कई घटक होते हैं या कारक होते हैं वो अपक्षय को नियंत्रित करते हैं, प्रभावित करते हैं। इनमें शैलों की संरचना और संगठन है, भूमि के ढाल हैं, जलवायु संबंधी भिन्नता है, वनस्पति के प्रभाव है, वो सब कुछ शामिल है। चलिए थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं कि ये कैसे प्रभावित करते हैं। तो अपक्षय, जो अपक्षय है उसको प्रभावित करने वाले कारक, पहला कारक है वो है शैल संरचना और संगठन।
यानी चट्टानों की संरचना और संगठन कैसा है। जो रंध्रपूर्ण होती है, घुलनशील खनिज वाली चट्टानें होती है, वहाँ पर केमिकल अपक्षय, केमिकल Weathering है, रासायनिक अपक्षय वो अधिक होता है। जो लंबवत परतें होती हैं, ऊर्ध्वाधर परतों वाली वर्टिकल जिसमें लेयर्स होती है, ऐसी चट्टानों में फिजिकल Weathering, यांत्रिक या भौतिक अपक्षय अधिक होता है। जबकि जो क्षैतिज परतें होती हैं वहाँ पर रासायनिक अपक्षय अधिक होता है। इसके साथ साथ चट्टान किस प्रकार के खनिजों से बनी हुई है, चट्टान मुलायम है या फिर कठोर है, ये भी अपक्षय को प्रभावित करते हैं। जो मुलायम चट्टानें होती हैं उनका अपक्षय अधिक होता है। लंबवत चट्टानें हैं तो वहाँ यांत्रिक अपक्षय, भौतिक अपक्षय अधिक होगा। अगर वो क्षैतिज है तो वहाँ पर रासायनिक अपक्षय अधिक होगा। तो चट्टानों की बनावट, संरचना अपक्षय को प्रभावित करते हैं। दूसरा है भूमि का ढाल। मंद या न्यून ढाल वाली भूमियों पर तीव्र तेज ढाल वाली, खड़े ढाल वाली भूमि की तुलना में अपक्षय कम होता है। यानी जहां ढाल तेज होगा वहां अपक्षय भी अधिक होगा, क्योंकि अपक्षय में ये जो कारक है वो हेल्प करेगा, अपक्षय को बढ़ावा देगा। तो ढाल के ऊपर भी निर्भर करता है कि अपक्षय कैसा होगा। तीसरा जो फैक्टर जो अपक्षय को प्रभावित करता है वो है जलवायु। उष्ण आर्द्र प्रदेशों में रासायनिक अपक्षय अधिक होता है। उष्ण यानी जहां तापमान भी अधिक होता है और बारिश भी अधिक है, आर्द्रता अधिक रहती है, वहां पर केमिकल अपक्षय अधिक होता है। जैसा कि आपने टेंथ क्लास में भी पढ़ा था, लेटराइट सॉइल है वो कैसे बनती है, वो अपक्षय का परिणाम होता है। वो इलाके, वो पर्वतीय इलाके, चट्टानी इलाके जहाँ पर तापमान अधिक रहता है, तापमान अधिक रहता है और बारिश भी अधिक होती है, तो वहाँ मॉइस्चर अधिक है, यानी कि आर्द्रता अधिक है, तापमान भी अधिक है और आर्द्रता भी अधिक है। तो ऐसे इलाकों में केमिकल प्रोसेस के द्वारा अपक्षय है, Weathering है, वो अधिक रहती है। तो ये भी प्रभावित करता है कि जलवायु कैसी है। इसी तरीके जो शुष्क इलाके हैं, उष्ण इलाके हैं, गर्म इलाके लेकिन शुष्क इलाके हैं जहाँ पर वनस्पति नहीं है, वहाँ पर फिजिकल भौतिक अपक्षय अधिक होगा। राजस्थान रेगिस्तान का एग्जाम्पल लीजिए, जहाँ पर वनस्पति विहीन इलाके हैं तो वहाँ वायु के द्वारा अपरदन भी हो रहा है और वहाँ पर जो तापमान में परिवर्तन होता है उसके कारण वहाँ पर अपक्षय भी अधिक होता है। कैसा अपक्षय? भौतिक अपक्षय। तो जलवायु में भिन्नता भी प्रभावित करती है। जैसे दैनिक तापांतर कितना अधिक है, दैनिक तापांतर अगर अधिक है तो अपक्षय अधिक होगा। ऐसे ही वार्षिक तापांतर है वो भी अपक्षय को प्रभावित करता है। तो जलवायु में भिन्नता, तापमान में भिन्नता, वर्षण जो जलवायु के ही कारक है, तत्व है, ये भी अपक्षय को प्रभावित करते हैं। इसी तरीके से फोर्थ फैक्टर है वो वनस्पति का प्रभाव है। वनस्पतियां आंशिक रूप से अपक्षय के कारक भी हैं और उसके अवरोधक भी, यानी ये बढ़ावा भी देते हैं और कई तरीके से उसमें रुकावट भी डालते हैं। अब वनस्पति विहीन जो इलाके हैं वहाँ पर सूर्यताप की अधिकता के कारण अपक्षय अधिक होता है। उष्ण इलाके हैं जहाँ पर तापमान अधिक रहता है तो वहाँ पर जहाँ वनस्पति नहीं है तो अपक्षय करना आसान होगा, और दूसरा ये कि अपक्षय को रोकते भी है, जहां वनस्पति होगी वहां पर अपक्षय कम होना चाहिए। लेकिन हेल्प कैसे करते हैं, हमने बात की थी कि अपक्षय के लिए जिम्मेवार भी है और अवरोधक भी है। जिम्मेवार कैसे है, जैसे चट्टानें हैं, वहाँ पर वनस्पति अगर उग जाती है, पेड़ उग गए, तो अपनी जड़ें जैसे जैसे उसका साइज़ बढ़ेगा, आकार बढ़ेगा पेड़ का, उसकी जड़ों का साइज़ आकार बढ़ेगा, चट्टानों में दरारें पैदा होगी। अपक्षय करना, भौतिक अपक्षय होना या केमिकल अपक्षय, क्योंकि जल अंदर तक चला जाएगा तो वो होना आसान हो जाता है। तो अपक्षय को रोकते भी हैं चट जो वनस्पति है, और अपक्षय को बढ़ावा भी देते हैं। तो ये चार कारक है जो अपक्षय को प्रभावित करते हैं। इनमें कौन कौन से, पहला जो कारक हमने किया, पहला जो फैक्टर है वो चट्टानों की संरचना और संगठन कैसा है, दूसरा भूमि का ढाल कैसा है, तीसरा जलवायु में भिन्नता और चौथा वनस्पति का प्रभाव। अब हम बात करेंगे अपक्षय के प्रकार की। अपक्षय की प्रक्रिया कई तरीके से होती है, अलग अलग प्रकार से संपन्न होती है, और इसी आधार पर अपक्षय को हम तीन भागों में बांट सकते हैं। Weathering को it can be classified in physical weathering, chemical weathering and biological weathering, कि कैसे हो रहा है उस आधार पे हम इसको भौतिक, रासायनिक और जैविक अपक्षय में बांट सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे भौतिक अपक्षय की। भौतिक अपक्षय सूर्यातप, तुषार, जल, वायु दाब से चट्टानों विघटन होने की क्रिया है। यानी भौतिक अपक्षय में क्या होगा, या तो तापमान के कारण, सूर्यताप के कारण, या तुषार पाला जमने के कारण, या फिर पानी के कारण, या फिर दबाव के कारण जब चट्टानों में टूट फूट होती है तो उसको हम भौतिक अपक्षय कहेंगे। भौतिक अपक्षय को भी हम आगे क्लासीफाई कर सकते हैं इन्हीं कारकों के आधार पर। फिजिकल Weathering को हम आगे और विभाजित कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम टेम्परेचर चेंजेस एंड एक्सपेंसेस, पिंड विच्छेदन की। पिंड विच्छेदन क्या होता है, जब तप जो तापमान है उसमें बदलाव आता है। गर्म मरुस्थलों में अत्यधिक दैनिक तापांतर होता है। दैनिक तापांतर मतलब दिन का मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर में अंतर क्या है। जैसे राजस्थान में है, दिन में अगर टेम्परेचर पचास डिग्री सेल्सियस है तो उसी रात को तापमान है वो बीस डिग्री सेल्सियस हो सकता है, उससे कम हो सकता है। तीस डिग्री का बहुत बड़ा डिफरेंस आ जाता है। अब ऐसे इलाके, गर्म इलाके, शुष्क इलाके, मरुस्थल इलाके जहां दैनिक तापांतर अधिक होता है वहां पर पिंड विच्छेदन अधिक होता है। Temperature changes and that lead to the expansion of the rocks, चट्टानें वो फैलती है। तो इसके कारण चट्टानें जब तापमान अधिक हुआ, साइंस में आपने पढ़ा है, अधिक होगा तो कोई भी वस्तु, धातु, चट्टानें फैलती है। तापमान कम होगा वो सिकुड़ती है, फैलती है, सिकुड़ती है, फैलेगी, सिकुड़ेगी, ये प्रोसेस लगातार चलती रहती है। इससे चट्टानों में दरारें पैदा हो जाती है और इसे हम भौतिक अपक्षय कहेंगे। किस प्रकार का? पिंड विच्छेदन का। उसके बाद दूसरा जो अपक्षय है वो है अपशल्कन।
इसे हम एक्सफोलिएशन भी बोल सकते हैं, इसको ऑनियन स्किन Weathering भी बोल सकते हैं। यानी ये प्याज की तरह होता है, इसलिए इसको ऑनियन स्किन Weathering भी कहा जाता है। अपशल्कन क्या होता है? शैलों की ऊपरी परत है वो गर्म हो जाती है और अंदर की परत है वो ठंडी रह जाती है। अब जो बड़ी चट्टानें हैं जहां पर तापमान अधिक रहता है तो ऊपरी भाग है वो जल्दी गर्म हो जाते हैं और ऊष्मा वहीं तक पहुंच पाती है, बीच के सेंटर के जो भाग है वहां तक नहीं पहुंच पाती। नीचे अंदर के भाग वो ठंडे रहते हैं, ऊपरी भाग गर्म होते हैं, यह प्रोसेस लगातार चलती रहती है। इसके कारण जो चट्टानी है उनका ऊपरी भाग वो छिलकों की तरह टूट जाता है, ऑनियन की तरह अलग हो जाता है। इसे अपशल्कन बोलते हैं। ये भी एक भौतिक अपक्षय है। यहाँ आप डायग्राम में देख सकते हो किस तरीके से चट्टान है और यहाँ पर अपशल्कन के कारण, एक्सफ्लोएशन के कारण इसका ऊपरी जो आवरण है वो हट गया है। कैसे हटा? क्योंकि ऊपरी भाग है वो गर्म हो रहा था बार बार, अंदर का भाग वो ठंडा रहता है। जब ये प्रोसेस लगातार चलती रहती है तो इस प्रकार का अपरदन होता है। उसके बाद तीसरा जो अपक्षय, भौतिक अपक्षय है वो है तुषारी अपक्षय, freezing, thawing and frost wedging. तुषारी अपक्षय ये बहुत ठंडे इलाकों में होता है जहां निरंतर रूप से जो चट्टानी है उनमें पानी जमने और पिघलने से होता है। अब जन जमने और पिघलने से फिजिकल Weathering कैसे होती है? जैसे ये देखिए कि ये दिन के समय में है, यहाँ पानी है और ये चट्टानें हैं, इनकी दरारों में पानी है। अब रात के समय में जब तापमान कम हुआ तो क्या हुआ? पानी जम गया। जब जमता है पानी वो स्थान ज़्यादा घेरता है। आपने फ्रीज रेफ्रिजरेटर में जब पानी रखते हो तो आपने देखा होगा कि पानी का बाउल है थोड़ा कम रखते हो, लेकिन जब निकालते हो तो आइस है वो बाहर तक फैली होती है, क्योंकि बर्फ़ जमने के बाद वो ज़्यादा स्थान लेती है। तो यहाँ पर भी ऐसा ही होता है, दिन में पानी है, जब वो जमते हैं तो वो ज़्यादा स्थान घेरता है, दरारें हैं उसका आकार बढ़ता है, लगातार ऐसा होता रहता है तो उसके बाद चट्टानों में दरारें बढ़ जाती है और चट्टानें टूट जाती है। तो इसे हम तुषारी अपक्षय कहेंगे। ये भी एक भौतिक अपक्षय है। उसके बाद चौथा जो भौतिक अपक्षय है वो है दाब मोचन, अनलोडिंग एंड एक्सपेंशन। दाब मोचन, अनलोडिंग मतलब दाब हट जाना, एक्सपेंशन मतलब फैलाव होना। कि जब कभी ऊपरी चट्टानों के हटने से निचली चट्टानों पर पड़ने वाला दबाव कम हो जाता है तो चट्टानें टूट जाती है। ऐसे कैसे टूट जाती है? यानी जब ऊपरी चट्टानें अगर हटेगी तो निचली चट्टानों पर दबाव कम हुआ, जब दबाव कम हुआ तो वो फैलेगी, और कई बार जब फैलती हैं तो उनमें दरारें पड़ जाती है। तो ये दाब मोचन अपक्षय कहलाता है, अनलोडिंग एंड एक्सपेंशन Weathering कहलाती है। ये इसका भी एक एग्जाम्पल है। यहाँ पर ये देखिए किस तरीके से ऊपर की चट्टानों को अगर हटाया जाता है तो उनके लिए फैलने का मौका मिलता है और इसके कारण वहाँ पर परिवर्तन आते हैं और दरारें पड़ जाती है। तो ये था भौतिक अपक्षय। भौतिक अपक्षय वो दैनिक तापांतर के कारण हो सकता है, पिंड विच्छेदन जिसे बोलेंगे। इसके अलावा अपशल्कन हो सकता है, प्याज के छिलके की तरह अलग हो सकता है, तुषारी अपक्षय हो सकता है और दाब मोचन हो सकता है। अब हम बात करेंगे केमिकल Weathering की। अब केमिकल Weathering कैसे होगा? केमिकल प्रोसेस के कारण होगा, रसायन के कारण होगा। तो केमिकल Weathering है कि ये वो प्रक्रिया होती है जिसमें केमिकल्स के कारण, रासायनिक प्रक्रिया के कारण, केमिकल प्रोसेस के कारण चट्टानें टूटती है या घुलती है या फिर नए यौगिक नए रूप में बदल जाती है। इसको केमिकल प्रोसेस, हालांकि वो है सारी केमिकल प्रोसेस, लेकिन वो किस तरीके का प्रोसेस है उस आधार पे इसको भी हम आगे क्लासीफाई कर सकते हैं। ऑक्सीकरण, यानी जब ऑक्सीकरण ऑक्सीजन के कारण अगर चट्टानों का अपक्षय हो रहा है तो ये कैसी प्रोसेस है, रासायनिक है, और इसको हम बोलेंगे ऑक्सीकरण। वायुमंडलीय ऑक्सीजन जल में घुलकर जो चट्टानों के खनिजों को ऑक्साइड में बदल देती है, इससे चट्टानों का अपघटन होता है, टूट फूट होती है। तो ये किसके कारण हो रहा है? ऑक्सीजन के कारण हो रहा है, तो इसको हम ऑक्सीकरण बोलेंगे। कार्बोनेशन, कि जब यही बदलाव, यही अपक्षय अगर कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण हो रहा है तो इसे हम कार्बोनेशन बोलेंगे। वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, सी ओ टू है, वो जल में मिलकर के कार्बनिक अम्ल बनाती है। इससे जो चूना युक्त चट्टान है वो आसानी से घुल जाती है, तो ये कार्बोनेशन कहलाता है। तो ये यानी इसमें किस कारण हो रही है उसी आधार पर केमिकल अपक्षय को हमने क्लासीफाई किया। तो बहुत आसान सा रहेगा। ऑक्सीकरण आप आसानी से लिख सकते हो कि जब ऑक्सीजन के कारण रासायनिक क्रिया होती है और चट्टानों का अपक्षय होता है तो ऑक्सीकरण है। कार्बन डाइऑक्साइड के कारण हो रहा है तो वो कार्बोनेशन है। जलयोजन क्या है? जब जल के कारण होती है कि शैल खनिजों में जल के अवशोषण से को जलयोजन कहा जाता है। जल सोखने की प्रक्रिया से शैलों में बिखराव होता है। जैसे कुछ चट्टानें होती हैं जिनमें रंध्र होते हैं, दरारें होती है, छिद्र होते हैं, होल होते हैं, उनमें जल अवशोषित होता है। जल अवशोषित होगा, चट्टानें फूलेगी। उसके बाद जितना जल बार बार जाएगा चट्टानें फूलेगी और फूलने के कारण धीरे धीरे उसमें क्या होना शुरू हो जाएगा, टूट फूट होनी शुरू हो जाएगी। धीरे धीरे का मतलब लंबी प्रोसेस होती है ये भी, तो इसे हम जल योजन बोलते हैं क्योंकि ये जल के कारण होती है। घोलन भी एक रासायनिक प्रक्रिया है। वर्षा जल शैल पदार्थों से अनेक प्रकार के अम्लों और कार्बनिक तत्वों का घोल लेते हैं। यानी कि जो वर्षा है, वर्षा का जल है, वो चट्टानों से अनेक प्रकार के जो अम्ल या कार्बनिक पदार्थ है वो अपने साथ घोल लेता है वर्षा जल, और एक नया रासायनिक मिश्रण बनाते हैं, इसे हाइड्रोलिसिस बोलते हैं। यानी घोलन के द्वारा भी रासायनिक अपक्षय होता है। बारिश का पानी है वो भी कई प्रकार के ऐसे पदार्थ होते हैं चट्टानों में जो उनके साथ घुलनशील होते हैं आसानी से, तो इसके कारण भी अपक्षय होता है, तो उसे हम घोलन अपक्षय बोलेंगे। यानी कि रासायनिक जो अपक्षय है वो अपक्षय चार तरीके से हो रहा है, जिस एजेंट के कारण हो रहा है उसी के आधार पर नाम दे दिया गया। पहला ऑक्सीकरण हो गया, ऑक्सीजन के कारण है। दूसरा कार्बोनेशन हो गया जो कार्बन डाइऑक्साइड के कारण है। तीसरा जल के कारण हो रहा है तो उसको हमने जलयोजन का नाम दे दिया। और चौथा जो घोलन के कारण है वो बारिश के पानी के कारण हो रहा है। तो इसमें आपको थोड़ा कंफ्यूज नहीं होना है, सिंपली आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो कि जिस भी कारक के कारण हो रहा है उसी आधार पर हमने रासायनिक अपक्षय का नाम दे दिया गया है। ये सारी केमिकल प्रोसेस। तो ये था केमिकल Weathering. अब हम बात करेंगे बायोलॉजिकल Weathering की, जैविक अपक्षय की। बायोलॉजिकल Weathering किसके कारण होता है? ये जीवों के कारण होता है, जीव जंतुओं के कारण या वनस्पति के कारण जब अपक्षय होता है तो उसे हम जैविक अपक्षय कहते हैं। इसको भी कि ये वनस्पति के कारण हो रहा है या हमारे कारण हो रहा है, मानवीय गतियों गतिविधियों के कारण हो रहा है या फिर ये वन्य जीवों के कारण हो रहा है, उस आधार पे हम इसको क्लासिफाई कर सकते हैं। बायोलॉजिकल Weathering पहले वनस्पति जनित अपक्षय है। वनस्पति जनित यानी कि वनस्पति के कारण होने वाला अपक्षय। वृक्ष की जड़ों का चट्टानों में प्रवेश कर उन्हें विखंडित कर देना इसी का एग्जाम्पल है। यहाँ आप देखिए कि जैसे पेड़ है वो चट्टानों में एक पौधे के तौर पर निकल आया, उसके बाद जैसे जैसे उसका आकार बढ़ता है वैसे वैसे वो चट्टानों में दरारें पैदा कर देता है और उसके कारण बाद में अपक्षय को बढ़ावा देता है। यानी केमिकल और फिजिकल अपक्षय होना आसान हो जाता है। आपने आसपास भी देखा होगा दीवारों के आसपास पेड़ निकल आते हैं और उसके बाद दीवारें टूट जाती है, ऐसा ही चट्टानी भागों में होता है। तो ये वनस्पति जनित अपक्षय है। ऐसे ही जीव जंतु जनित अपक्षय है। जीव जंतु भी अपक्षय को बढ़ावा देते हैं, जैसे केंचुए, दीमक, चूहे या खरगोश, वो जो बिल में रहने वाले हैं या जो केंचुए हैं मिट्टी को मुलायम करते हैं और मुलायम होने के बाद उनका अपरदन होना आसान हो जाता है। फिजिकल और केमिकल Weathering के लिए भी आगे का मार्ग, आगे का रास्ता है वो आसान हो जाता है। तो ये जीवजनित अपक्षय कहलाता है। उसके बाद थर्ड है मानवजनित अपक्षय, यानी मानवीय क्रियाओं के कारण जब अपक्षय होता है तो उसे हम मानवजनित अपक्षय कहेंगे। जैसे हम कृषि करते हैं, हम खनन कार्य करते हैं, हम निर्माण कार्य करते हैं, उसके कारण मिट्टी की ऊपरी परत को हम मुलायम करते हैं, चट्टानों में तोड़फोड़ करते हैं, उसके कारण भी अपक्षय होता है। इसे हम मानवजनित अपक्षय कहेंगे। तो मानवजनित, वनस्पति जनित और जीवजनित जो अपक्षय है ये बायोलॉजिकल Weathering में आएंगे।
जैविक अपक्षय में आएंगे। तो ये था अपक्षय होता क्या है, अपक्षय को प्रभावित करने वाले कारक कौन से होते हैं और अपक्षय को हम कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट सेशन था इस चैप्टर का। उम्मीद करता हूँ आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको कंसेप्ट ठीक से समझ में आ रहे हैं, आपको लग रहा है we are going in the right direction, just like, share and subscribe our channel. Thank you, bye bye, have a nice day.